प्रिंस मित्रा के इस कौशल प्रशिक्षन अप्यान में आपका स्वागत है। आपको कुछ जॉइंटिंग टेक्निक्स बताएं जो आपको जिन्दगी भर काम है। तो देखते हैं प्रिंस के अल्टरा फिट एस ड्ड़ी वाइपिंग सिस्टम को जिन में पहले से विशुस तरिये क्वालिटी के दिन्लॉक सील्स फिट करके आता है। ये पाइप ज्यादा तर लेजिटेंशन और इंडस्ट्रिल इमारतों की ट्रेनेज सिस्टम में इस्तिमार रहा है। इसमें हैं वर्ल्ड क्लास दिन्लॉक सील्स जो देते हैं लीग प्रूफ परफॉम्स। चलिए देखें इस प्रोड़क्ट का सही इस्तिमार कैसे करना चाहिए। पाइप पर चारों तरफ से निशान लगाना बहुत जरूरी है ताकि आरीज से पाइप को काटा जा सके। हर तरफ से पाइप को सही एंगल में काटें। काटने के बाद पाइप को बाहरी किनारों पर शैंफर करें। स्पिगोट वाले सिरे पर लगभग 2 मिलिमीटर चौड़ा 15 डिग्री शैंफर उपलब्द कराना बहतर होता है। पाइप के भीतरी और बाहरी किनारों पर मौझूद बर और रिजिस को डीबरिंग नाइफ की मदद से हटा दें। अब हम सीखेंगे सफाई कैसे करते हैं। इंस्टलेशन प्रक्रिया के दोरान सॉल्वेंट सीमेंट लगाई जाने वाली सतह को सूखे कपड़े से पोँचकर धूल, मिट्टी, तेल, नमी या अन्य कोई भी मौझूद सामगरी अच्छी तरह साफ कर लें। पाइप वाले सिरे को अगले पाइप या फिटिंग के सॉकेट में डाल कर जांच करें कि सॉकेट की गहराई का लगभग एक तिहाई से दो तिहाई हिस्सा इसके भीतर मौझूद हो। भीतर जाने वाली पाइप की लंबाई पर निशान लगा दें। इसे आसानी से भीतर डालने के लिए इस पर अच्छी तरह लुब्रिकेंट लगा दें। पाइप को फिटिंग के भीतर तब तक बदलें जब तक पाइप का निशान लगा हिस्सा चारों तरफ से पूरी तरह भीतर ना चला जाए। अब बार याई सबसे मुख्य भाग दें। इंस्टॉलेशन करना और चालू करें। लीकेज की जांच 15 मिनिट तक 0.5 किलोग्राम प्रशर के साथ करें। पाइपलाइन को सही अलाइनमेंट में लगाएं और आवश्यक क्लैम भी लगा दें। तो ये था अल्ट्राफिट SWR सिस्टम्स की जॉइंटिंग करने का सबसे सही तरीका। और एक जरूरी बात खरीदते समय हमारे प्रिंच के नए मुखट वाले लोगों की चांच जरू कीज़े।